साइबर सिटी गुरुग्राम में पुलिस की पकड़ कैसे कमजोर होती जा रही है, इसका नमूना उस वक्त देखने को मिला जब पुलिस की कस्टडी से एक सजा भुगत रहा कैदी भागने में कामयाब हो गया। दरअसल इंद्रीश नाम के कैदी को पुलिस सुनवाई के लिए कोर्ट में लेकर आई थी। इसी दौरान मौका देखकर कैदी ने पुलिस को चकमा देकर कोर्ट से भागने की कोशिश की। कैदी ने कोर्ट की दो दीवारों को फांदे में कामयाबी भी हासिल कर ली, लेकिन कोर्ट में मौजूद वकीलों ने कैदी को दबोच लिया। आपको बता दें कि ये कैदी एनडीपीएस एक्ट के तहत तीन साल की सजा काट रहा था।
मुश्किल तो काफ़ी है ही, बाकी हमारे वकील साहिबान हैं, इनकी मदद से हमने इसको तुरंत पकड़ लिया। हम टोटल हैं पंद्रह आदमी। ये एनडीपीएस एक्ट में सज़ा।
सर, हमारे श्री आर पी गोयल साहब एडिशनल सेशन जज ने एनडीपीएस एक्ट में इसकी तीन साल की सज़ा की थी। उसके बाद ये ऑनरेबल हाई कोर्ट में अपील में गए थे, तो वहाँ माननीय जस्टिस साहब ने ऑर्डर किए थे कि पहले कंसर्न कोर्ट में सरेंडर करो, उसके बाद आपकी बेल वहाँ कंसिडर होगी। तो आज ये वहाँ सरेंडर करने आया था अपने वकील के थ्रू। कोर्ट में इसने सरेंडर किया। जज साहब ने इसको ये आदेश दिया कि भाई इसको कस्टडी में ले लो। उसके बाद ये कस्टडी के अंदर से ही हाथ छुड़ा के भाग गया और उसके तुरंत बाद शोर मचाया। और हमारे जो वकील साहिबान, मैं कहूँ कि बड़े फुर्तीले और नौजवान हैं श्री दुर्गेश बोकन जी, और इनके साथ साथ तीन चार वकील और भागे। और जो हमारा पुलिस का स्टाफ है जो इसी काम के लिए लगा रहता है, उन्होंने बड़ी तत्परता के साथ उसको पाँच मिनट के अंदर अंदर तीसरी दीवार कूदने से पहले ही वापस दबोच लिया और माननीय न्यायालय के समक्ष पेश कर दिया और उसके हिसाब से उसके ऊपर एक मुकदमा अभी और दर्ज हो जाएगा। ये मुस्लिम था और इसका नाम इदरीस था। इदरीस और ये राजस्थान का भिवाड़ी का रहने वाला।